उधारण 21, 10, 69 अंश धन कॉट 75 अंश को 0 अंश से 45 अंश के बीच के कोणों के त्रिकोण मिती अनुपात में व्यक्त कीजिए हल 10, 99 अंश धन कॉट 75 अंश बराबर 10, 99 अंश रिण 31 अंश तो 10, 99 अंश को हमने लिखा 10, 99 अंश रिण 31 अंश उसी तरह से कॉट 75 अंश को हम लिख सकते हैं 90 अंश रिण 15 अंश तो 90 में से 15 को कहीं हम घटाते हैं तो हमें 75 प्राप्त होता है तो हम इसी तरह से कॉट 75 अंश को लिखा कॉट 95 अंश रिण 75 क्यूंकि हम जानते हैं कि 10, 99 अंश रिण थीटा जो है वहां कॉट थीटा होता है तो हमारे पास प्राप्त होंगा यहां 10, 99 अंश रिण 31 अंश के स्थान पर कॉट 31 अंश धन कॉट 95 अंश रिण 15 अंश के स्थान पर हम 10 15 अंश लिखेंगे क्यूंकि हम जानते हैं कि कॉट 95 अंश रिण थीटा होता है 10 थीटा थीटा के स्थान पर 15 अंश यहां पर तो हमारे पास मान आया 10 15 अंश हमने कौन सा सूत्र यहां पर इस्तेमाल किया 10 90 अंश रिण थीटा यह हम ने यहांपर प्रेशों किया 10 90 अंश रिण थीटा बराबर कॉट थीटा थीटा के स्थान पर 30 अंश है और उसी तरह से काट नव्य अंश, रिण थीटा के स्थान पे हमने 10 थीटा का प्रयोग किया यहाँ काट नव्य अंश रिन थीटा के स्थान पर 15 है तो हमने यहाँ पे 10 पंदरा अंश लिखा इस तरह से हमने शुन्य अंश और 45 अंश के रूप में 69 अंश धन कोट 75 अंश को 31 अंश धन कोट 15 अंश के रूप में लिखा तो यह इस उधारण का हल होगा